क्या Apki kismat m khushiya लिखी हैं? आपके जीवन की सच्चाई दिल से चुनिए कोई भी एक गुल्लक। नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्णा, राधे राधे, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? आज आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग सा टॉपिक लेकर आई हूँ। क्या Apki kismat m khushiya लिखी हैं? आपके जीवन की सच्चाई क्या है? तो जान लेते हैं। आपको जो भी गुल्लक अच्छी लग रही है, number one, number two, number three, उसे आप चुन लीजिए जल्दी से और स्टार्ट करते हैं। टैरो कार्ड आपके लिए क्या संदेश लाए हैं। गहरी लंबी सांस लेकर एक गुल्लक चुन लें। तो चलिए मैं स्टार्ट कर रही हूँ। टैरो कार्ड आपके लिए क्या संदेश लेकर आए हैं देख लेते हैं। जिन्होंने नंबर वन गुल्लक को चुना है उनके लिए क्या है, उनकी ज़िंदगी में किस्मत उनके लिए कौन सी खुशियाँ लाई है देख लेते हैं। फ्रेंड्स, मुझे यहाँ लग रहा है टैरो कार्ड आपके लिए ये संदेश लाए हैं कि आपकी ज़िंदगी में बहुत जल्द खुशियाँ आने वाली हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, आपको थोड़ी सी मेहनत करनी है। जो भी आपने सोच रखा है, जो भी आपके सपने हैं, उनको पूरा करने के लिए आपको कड़ी मेहनत करनी है। आप अगर शिद्दत से मेहनत करेंगे, दिल से मेहनत करेंगे तो आपको आपकी खुशियाँ बहुत सारी मिलने वाली, बहुत अच्छी किस्मत है आपकी और ऊपर वाले का साथ है। तो आपको अगर चाहते हैं कि खुशियाँ मिलें, आपको वो सारी चीज़ें मिलें, धन संपत्ति, परिवार का प्यार, रिश्ते नाते सब आपके साथ हो जाएंगे। ऊपर वाले की ऐसी कृपा होगी फ्रेंड्स कि एक समय ऐसा आने वाला है आपकी ज़िंदगी में, जो जो आपने चाहा था वो सब आपको मिलने वाला है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको ईश्वर की कृपा चाहिए तो आपके जो भी इष्ट देव हैं उनको सुबह से उठकर उनकी आराधना करें, पूजा करें और प्रातःकाल उठकर स्नान आदि करके उनका, उनके मंदिर जाएं और उनकी आराधना करें। ईश्वर आपकी सभी मनोकामनाएं बहुत जल्द पूरी करने वाला है। चलिए देख लेते हैं नंबर टू, जिन्होंने भी ये गुल्लक चूज़ की थी उनकी किस्मत में क्या लिखा है, उनके जीवन में खुशियाँ कब आने वाली हैं। फ्रेंड्स, छः महीने के अंदर आपके जीवन में खुशियाँ आने ही वाली हैं। अगर आप स्टूडेंट हैं तो आपका रिजल्ट अच्छा रहेगा। अगर आप जॉब सर्च करें तो आपके मन माफिक जॉब मिलेगा। जो भी आपने सोच रखा है वो आपको जॉब मिलेगा, आपको तरक्की मिलेगी। अगर आप बिजनेसमैन हैं तो आपको बड़ा कोई अच्छा प्रोजेक्ट मिल सकता है। आपको बस एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जो एक पैटर्न आपकी ज़िंदगी में चला आ रहा है उसमें आपको थोड़ा बदलाव करने की ज़रूरत है। आप स्थान बदल सकते हैं, आप थोड़ा छोटे-मोटे चेंज करें, लेकिन आपका जो काम करने का तरीका है उसको आप बदल लें थोड़ा। आपका नेचर जैसा भी है आप उसको थोड़ा सा दयालु बनाएं और गुस्से पे थोड़ा कंट्रोल करें। टैरो कार्ड आपके लिए यही कह रहे हैं कि आपकी किस्मत बहुत जल्द बदलने वाली है और आपको वो सारी खुशियां मिलने वाली हैं जिनके बारे में आपने अभी तक सोचा भी ना हो। तो आपको भगवान मन माफिक जैसा आप चाहेंगे वो सारी चीज़ें आपको मिलेंगी और और आपकी ज़िंदगी में बहुत सारी खुशियां आने ही वाली हैं। इसके अलावा मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है फ्रेंड्स कि आपको गरीबों को दान ज़रूर देना चाहिए। जी हाँ, जो भी आपसे बन पड़े अपने सामर्थ्य के हिसाब से आप गरीबों को दान करें, पुण्य करें, फिर आपकी हर इच्छा पूरी होगी। अब देख लेते हैं नंबर थ्री, जिन्होंने भी ये वाली गुल्लक चुनी है उनके लिए किस्मत कौन से दरवाजे खोलने वाली है। फ्रेंड्स, आपके लिए साफ दिख रहा है, टैरो कार्ड ये कह रहे हैं कि आपको अभी तक जो भी समस्याएं थी वो सब बहुत जल्द दूर हो जाएंगी और अब आपकी किस्मत बहुत सारी खुशियां लेकर आने वाली है। बहुत सारी खुशियां आएंगी, कैसे आएंगी उसके लिए आपको आज से मेहनत करनी पड़ेगी। देखिए फ्रेंड्स, जो आपने पहले किया उसका फल आपको आज मिल रहा है और जो आज आप करोगे उसका फल आपको निश्चय ही भविष्य में मिलेगा। तो भगवान ऊपर वाला भी आपके साथ है, आप जो भी निर्णय लें वो सही होगा और वो हर पल आपके साथ रहेंगे। तो कन्फ्यूज़न की स्थिति से आप बाहर निकल आएँ, आप कंसंट्रेट करें किसी भी एक चीज़ पर। पल पल आपके इरादे जो बदलते रहते हैं वो सबसे ज़्यादा हानिकारक हैं। आपको एक चीज़ पर अडिग रहना है और सारे जो भी आपने सोच रखा है वो सब आपको मिलने वाला है। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। जय माता दी, राधे राधे, जय श्री कृष्णा।